Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। फरमाना में युवक की पीट पीट कर हत्या, खुरमपुर के युवक के अपहरण के बाद अब तक कोई सुराग नहीं, नहर में भी ढूंढा अपहृत व्यक्ति को। खरखुदा के फरमाना गांव में देर रात को घर से बाहर घायल अवस्था में मिले युवक की पीजीआई रोहतक में इलाज के दौरान मौत हो गई। मृतक विकास के पिता सुभाष की शिकायत पर पुलिस ने दो नामजद सहित अन्य के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज कर लिया है। युवक को किन कारणों के चलते मारा पीटा गया जिससे उसकी मौत हो गई, पुलिस कारणों का पता लगाने में जुटी है। वहीं दूसरी तरफ खुरमपुर गांव से बीते मंगलवार को अपहृत किए गए युवक गणेश का अभी तक कोई सुराग नहीं लग पाया है। युवक को पुलिस ने ग्रामीणों के साथ मिलकर पश्चिमी यमुना लिंक नहर में भी तलाश किया। लापता गणेश के पिता ने गांव के ही दो युवकों पर कुछ माह पहले हुए झगड़े की रंजिश रखते हुए उसके बेटे का अपहरण करने का आरोप लगाया था। इससे पहले मंडोरा गांव में भी शुक्रवार को एक युवक की हत्या की गई थी। थाना प्रभारी मनदीप का कहना है कि जल्द ही तीनों मामलों के आरोपियों को गिरफ्तार किया जाएगा। मामलों की जांच की जा रही है। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।